हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? Welcome back to my YouTube channel. So आज का जो हमारे पास इम्पोर्टेंट टॉपिक रहेगा वो रहेगा 1857 रिवोल्ट। ये बहुत ही इम्पोर्टेंट रहता है एग्ज़ाम पॉइंट ऑफ व्यू से। ऑलमोस्ट वन या टू क्वेश्चंस आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं। जितने भी state level as well as national level examination होते हैं उनमें ये क्वेश्चन आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं। बहुत इम्पोर्टेंट रहता है as per as Indian history is concerned, क्योंकि बहुत रेवोल्यूशनरी स्टेप रहा था, बहुत कंट्रीब्यूशन दिया था यहाँ पे हमारे जो ग्रेट लीडर्स थे तो उन्होंने भी अपना कंट्रीब्यूशन दिया था towards the independence of India. तो आज आप ये टॉपिक यहाँ पे देखेंगे कि इसमें हमारे पास क्या-क्या डेटा अवेलेबल है। देखिए हमारे पास रिवोल्ट 1857 का, देखिए इंडिया का मैप मैंने लिया है, कौन सा एरिया ज़्यादा इफेक्टिव हुआ था, ऑलमोस्ट नॉर्थ ईस्टर्न इंडिया इसमें इफेक्ट हुआ। हम इस वीडियो लेक्चर में पढ़ेंगे कि कहाँ पे इफेक्ट हुआ, कौन सा कौन सा स्टेट यहाँ पे इसे इफेक्ट हुआ था और इसका मेन रीज़न क्या था 1857 का रिवोल्ट यहाँ पे क्रिएट हुआ था। और उसमें डिफरेंट टाइप के रीज़न है, जैसे मिलिट्री रीज़न था, पॉलिटिकल रीज़न था, इकोनॉमिक रीज़न था, कल्चरल एंड रिलीजियस रीज़न था। तो बहुत सारे रीज़न हम देखेंगे यहाँ पे। उसके बाद देखेंगे उसका इवेंट वगैरह कहाँ कब क्या हुआ था, कौन सी डेट पे, कौन सी डे पे क्या हुआ था और कौन सी एरिया में सेंटर कहाँ कहाँ एलो एलोकेट थे, कहाँ किस सेंटर में कौन सा लीडर था और इसके बाद कैसे इसको रोका गया, मतलब इंग्लिश ने, इंग्लिश कंट्री, ब्रिटिश लोगों ने कैसे इसको रोका था, कैसे कंट्रोल किया था। उसके बाद जो, जो यहाँ पे जिन जिन लीडर्स को यहाँ पे कैप्चर किया गया उनको क्या कैसे कैसे उनको यहाँ पे जेलों में डाला गया, किसी की डेथ हो गई, किसी को सेंटेंस सेंटेंस दिया गया, मतलब किसी को उम्र भर की कैद दी गई, कोई यहाँ से भाग गया। तो बहुत सारे यहाँ पे लीडर्स थे जिनका डिफरेंट फेट यानी उनका फाइनल डेस्टिनेशन क्या रहा वो भी देखेंगे हम। उसके बाद देखेंगे इसके रिवोल्ट, ये फेल्यूर क्या था, ये कंप्लीट फेल्यूर था बिल्कुल, इसमें फेल्यूर के रीजन्स क्या थे और उसके बाद जो इसके कॉन्सिक्वेंसेस क्या हुए, इससे हमें क्या फ़ायदा मिला, लेकिन इसके इम्पैक्ट क्या हुए हमारी फ्रीडम स्ट्रगल पे। तो आप देखेंगे इस वीडियो लेक्चर में मैं आपको पूरा बताऊंगा, आपको कहीं जाने की ज़रूरत नहीं है। पूरा मैंने सारा कंपाइल करके डाटा लाया आपके लिए, जो कुछ रिगार्डिंग जो ऑलमोस्ट ईच एंड एवरीथिंग मैंने इस टॉपिक में कंपाइल किया है। आप आई होप आपको पसंद आएगा। चलो स्टार्ट करते हैं आज का हमारा ये टॉपिक। तो देखिए अगर बात करेंगे 1857 रिवोल्ट की तो, तो देखिए ये north east India almost central part of India में भी इसका इफेक्ट देखने को मिला। स्टार्ट हुआ था ये, ये ईस्ट साइड से, नॉर्थ ईस्ट इंडियन स्टेट से। ये हमारे इंडिया का मैप है, देखिए ये हो गया नॉर्थ साइड, ये हो गया नॉर्थ साइड, ये नॉर्थ साइड है, ये ईस्ट साइड है और ये वेस्ट साइड है और ये साउथ साइड है और ये रहा हमारा सेंट्रल पार्ट में। इसको जो रेड कलर से मैंने यहाँ पे प्रेजेंट किया, मैप पे रिप्रेजेंट किया गया, यहाँ पे मेन सेंटर्स जो जो इफेक्ट हुए थे 1857 रिवोल्ट पे, यहाँ पे रेड डॉट से जो सारे प्लेसेस हमने रेड डॉट से यहाँ पे डिनोट किए हैं वो उन एरियाज़ में इफेक्ट देखने को मिला, वहाँ से स्टार्ट हुआ था। बात करेंगे 1857 रिवोल्ट की तो स्टार्ट हुआ था, सीधे जाएंगे कहाँ से स्टार्ट हुआ, देखिए यहाँ पे जाएंगे, नोट पे जाएंगे। सबसे पहले स्टार्ट इसके मेन लीडर कौन थे, मतलब अगर क्वेश्चन में पूछा जाएगा कि किसने स्टार्ट किया था और रिवोल्ट ऑफ 1857, तो सबसे पहले 29 मार्च 1857 को मंगल पांडे ने इसका बहुत बड़ा इन्होंने इनिशिएटिव लिया था, इसने स्टार्ट किया था, जो कि सिपाही थे, जो सिपाही ये एक सिपाही थे जो ब्रिटिश आर्मी के अंडर काम करते थे। सिपाही उसको बोलते हैं जो ब्रिटिश आर्मी के अंडर काम करेगा तो उसको सिपाही बोलते हैं। वो काम करते थे 34 नेटिव इन्फेंट्री एट बारकपुर। जो इसके इन्फेंट्री का नाम था, जो आर्मी पार्टी का नाम था, जो उस पार्टी का नाम था सिपाही जो सिपाही थे वो थे मंगल पांडे। और वो कौन सी इन्फेंट्री के साथ काम करते, वो 34 नेटिव इन्फेंट्री के साथ काम करते, जो बैरकपुर में लोकेट है। बैरकपुर कहाँ पे है? वो वेस्ट बंगाल में लोकेट है। वेस्ट बंगाल में स्टार्ट आप कह सकते हैं, यहाँ देखिए बैरकपुर वेस्ट बंगाल में आता है। आप कह सकते हैं कि इसका इनिशिएशन यहाँ पे किया गया था, बैरकपुर से यहाँ पे किया था मंगल पांडे ने। तो रिवोल्ट ऑफ फिफ्टीन से उनको बहुत पॉपुलर नाम से जाना जाता है। फर्स्ट वार ऑफ इंडिपेंडेंस जिसको बोला गया था, वी डी सावरकर ने बोला था, it is the first war of independence. So you can say that it is the first war of independence. In examination अगर क्वेश्चन पूछा जाएगा which one of the following is known as the first war of independence, आप बोलेंगे it is the revolt of fifty eighteen fifty seven. उसके बाद बात करेंगे बहुत सारे यहाँ पे हिस्टोरियंस ने जिन्होंने यहाँ पे अपने अपने व्यू दिए थे, उन्होंने अपनी अपनी यहाँ पे आइडियोलॉजी बताई थी कि 1857 रिवोल्ट को हम यूजुअली इन नाम इन पर्टिकुलर टैग लाइन से इन्होंने इसको मेंशन किया था। अगर वी डी सावरकर की बात करेंगे, उन्होंने बोला था ये था first war of Indian independence, मतलब इंडिया ने पहले पहला वार किया था जो उन्होंने अपनी इंडिपेंडेंस के लिए स्ट्रगल कोशिश करी थी। ये तो फेलियर हुआ था फाइनल में, लेकिन फर्स्ट आइटम तो था, उन्होंने वार इंडिपेंडेंस की तरफ यहाँ पे कोशिश करी थी। उसके बाद दिसरा अली दिसरा अली ने यहाँ पे क्या टैग लाइन दिया था, इसको इसको दिया था ए नेशनल रिवोल्ट। ऑलमोस्ट इसमें सब लोगों ने पार्टिसिपेट किया था, मुस्लिम्स ने भी किया था और हिंदूज ने भी, सारे लोगों ने ऑल ओवर इंडिया में इसने पार्टिसिपेट किया था। इसका मेन फेल्योर रीज़न क्या है वो भी हम देखेंगे बाद में, बट यहाँ पे अगर ये ऑल ओवर इंडिया में स्टार्ट होता तो ये सक्सेसफुल होता। ये तो कुछ पार्ट में इंडिया में ऑलमोस्ट अगर आप देखेंगे तो ये देखिए वेस्ट बंगाल, बिहार, उत्तर प्रदेश, यहाँ पे झारखंड यहाँ से आता है, गुजरात, राजस्थान यहाँ से यूपी आता है। ऑलमोस्ट ये नॉर्थ ईस्टर्न एरिया और सेंट्रल कुछ पार्ट्स इसमें इंक्लूड थे, बाकी और रेस्ट इंडिया इसमें इंक्लूड नहीं था। तो इससे एक फेल्योर रीज़न माना जा सकता है। बात करेंगे यहाँ पे आर सी मजमूदार की। आर सी मजमूदार ने यहाँ पे क्या बोला था? आर सी मजमूदार ने वहाँ पे बोला था neither first nor national nor war nor war of independence. ना तो ये फर्स्ट था, ना तो ये नेशनल था, ना तो ये वार ऑफ इंडिपेंडेंस, ये कुछ भी नहीं था। आर सी मजमूदार का कहना है, इन्हें टैग लाइन दिया था। उसके बाद बात करेंगे यहाँ पे टेलर की बात करेंगे, उसने बोला था सिपाही म्यूटिनी। सिपाही म्यूटिनी अगर आप देखेंगे तो बिल्कुल यहाँ पे सबसे पहले सिपाहीज़ ने यहाँ पे स्टार्ट किया था, जो ब्रिटिश आर्मी के अंडर यहाँ पे एक काम करते थे, जो वहाँ वो उनके साथ काम करते थे, तो उन लोगों ने ये स्टार्ट किया था सिपाही म्यूटिनी। इसका रीज़न क्या है वो भी हम देखेंगे। उसके बाद अगर बात करेंगे हम यहाँ पे अब्दुल कलाम आज़ाद जी ने, उन्होंने क्या बोला था? उन्होंने बोला था Indian national character had sunk very low. इन्होंने ये टैग लाइन दी थी, India national character had sunk very low. याद रखेंगे एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में पूछा जाता है which one of the following give the tag line to the eighteenth of eighteen fifty seven to revolt as first war of independence. आप बोलेंगे वी डी सावरकर, अगर बोलेंगे neither first nor national nor war of independence तो आप बोलोगे आर सी मजमूदार। तो उसके बाद बात करेंगे बिपिन चंद्रो, बिपिन चंद्रा पॉल की। यहाँ पे उन्होंने क्या टैग लाइन उन्होंने दिया था? पॉपुलर अपराइजिंग। पॉपुलर अपराइजिंग याद रखेंगे किसने दिया था? बिपिन चंद्र पॉल ने दिया था। उसके बाद बात करेंगे ओटम ओ, ओटरैम। ओटरैम की बात करेंगे, ओटरैम ने क्या बोला था? Muslims conspiracy conspiracy against British. Muslims conspiracy against British, यानी कि मुस्लिम्स की कॉन्स्पायरेसी थी अगेंस्ट ब्रिटिश। तो ये ऑलमोस्ट पाँच छः यहाँ पे इम्पॉर्टेंट पॉपुलर हिस्टोरियंस थे, मतलब यहाँ आप कहेंगे ये बहुत सारे नॉमिनेटेड यहाँ पे बंदे हैं जिन्होंने यहाँ पे इनको टैग लाइन दिया था कि ये के एटीन फिफ्टी फिफ्टी सेवन रिवोल्ट का टैग लाइन इन्होंने डिफरेंट एंगल और डिफरेंट अंदाज से अपने अपने अंदाज से दिए। आप याद रख सकते हैं, एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है। आगे चल के बात करेंगे यहाँ पे revolt of 1857, landmark revolt during the governor generalship of Lord Canning. तो क्वेश्चन आता है who was the governor general of India during the revolt of 1857। आप बोलेंगे लॉर्ड कैनिंग थे उस टाइम गवर्नर जनरल थे इंडिया। बाद में गवर्नर जनरल का पोस्ट को यहाँ पे अबॉलिश करके वाइसराय यहाँ पे बना दिया गया था, वाइसराय का पोस्ट क्रिएट कर दिया गया था 1857 रिवोल्ट के बाद। तो उस टाइम बात करेंगे गवर्नर जनरल कौन थे, लो थे लॉर्ड कैनिंग। यहाँ पे लॉर्ड कैनिंग रहेंगे। उसके बाद री, रीज़न पे डायरेक्ट आते हैं तो रीज़न सबसे पहले क्या रहा था, वो रहा था मिलिट्री रीज़न। मिलिट्री रीज़न की बात करेंगे तो मिलिट्री के साथ क्या किया गया था, उन्होंने ये रिवोल्ट क्यों स्टार्ट किया था, वो रिवोल्ट करने पे मजबूर क्यों हो गए थे। Use of animal fat cow and pig in in the making of greased cartridge of Enfield rifle rifle.
जो इनफील्ड राइफल थी मतलब एक किस्म का गन होता था, उसके अंदर जो कैटरिज होता है जिसमें फायर वगैरह हम लोड करते थे, उसके बाद फायरिंग होती है, तो उसका कैटरिज इसको बनाया जाता था एनिमल फैट यानी काउ और पिग। जो काउ और पिग होता है ये इंडिया में भी पाया जाता है। ऑलमोस्ट काउ को यहाँ पे बहुत सेक्रेड यहाँ पे एनिमल माना जाता है, इसको बहुत ही रेस्पेक्ट किया जाता है ऑल ओवर इंडिया में। तो जब काउ का यहाँ पे फैट इन्होंने यूज़ किया है इस एनफील्ड राइफल में, तो उन्होंने सिपाही ने मना कर दिया हम ये राइफल यूज़ नहीं करेंगे क्योंकि हमारे सेक्रेड एनिमल यानी काउ का जिसको हम बहुत मानते हैं, जिसकी हम रेस्पेक्ट करते हैं, जिसको हम एज गाय माता कहते हैं, तो वो लोगों ने मना कर दिया कि हम इसका यूज़ नहीं करेंगे क्योंकि ये हमारे रिलीजियस के ख़िलाफ़ है। तो हमारे ये सेक्रेड एनिमल का यहाँ पे फैट यूज़ किया गया, तो हम ये मिलिट्री हम ये राइफल यूज़ नहीं किया, बट ब्रिटिश लोगों ने उनको एनफोर्स किया आपको यूज़ करना है। तो सोल्जर मजबूर हो गए यहाँ पे रिवोल्ट करने पे। उसके बाद बात करेंगे इंडियन सोल्जर्स पे paid very low salaries as compare to English soldiers, मतलब बहुत कम सैलरी दी जाती थी। जैसे कि इंग्लिश सोल्जर्स थे उनको तो हाई पे सैलरी दिया जाता था, बहुत सारी बहुत सारी फैसिलिटीज़ भी दिया जाता है, बहुत सारे एक्स्ट्रा बोनसेस भी वगैरह दी जाती थी। बट यहाँ पे इंडियन सोल्जर जो भर्ती थे इंडिया में एज सिपाही काम करते थे अंडर द ब्रिटिश आर्मी, उनको बहुत सारा यहाँ पे कम यहाँ पे सैलरी दिया जाता था। उसके बाद बात करेंगे promotion of chances of was almost nil, not rise above the rank of Subedar, मतलब सूबेदार की रैंक से ऊपर इनको यहाँ पे प्रमोट नहीं करते थे, बहुत ही लो लेवल यहाँ पे इनको यहाँ पे प्रमोशन दी जाती थी। इनको यहाँ पे कोई यहाँ पे प्रमोशन हायर पोजीशन के लिए प्रमोट नहीं किया जाता था, चाहे इन्होंने कितना भी कंट्रीब्यूशन दिया होगा ब्रिटिश आर्मी के लिए। तो ये भी एक रीज़न था यहाँ पे रिवोल्ट ऑफ 1857 को। उसके बाद बात करेंगे no allowance as promised in pushing abroad. जब इनको दूसरी जगह जा दूसरी कंट्री में भेजा जाता था, यहाँ पे पोस्टिंग की जाती थी, आपको दूसरी जगह यहाँ पे जाना है तो वहाँ पे ये लिए उनको यहाँ पे कोई एक्स्ट्रा अलाउंस नहीं दिया जाता था। चाहे आप कहीं भी जाओगे लेकिन आपको कोई एक्स्ट्रा अलाउंस नहीं दिया जाएगा। बट ब्रिटिश आर्मी को जो उसके मैं अपने सिपाही थे उनको वो यहाँ पे अलाउंस एक्स्ट्रा प्रोवाइड करते थे। तो उसके बाद बात करेंगे lost of caste and religious identities to pushing abroad abroad. तो यहाँ पे ये इंडिया के जो ऑलमोस्ट लोग हैं वो रिलीजियस को बहुत, जो कि ऑलमोस्ट इंडिया में Hindu religion plus Muslim religion plus almost हर कोई रिलीजन में, लेकिन मैक्सिमम बात करेंगे तो यहाँ पे हिंदू की पॉपुलेशन ज़्यादा है इंडिया में, तो वो लोग बहुत ही रिलीजियस रिलीजियस इन टच होते हैं, मतलब बहुत ही रिलीजियस को मानते हैं। जब उनको दूसरी जगह भेजा जाता था वहाँ पे हिंदू रिलीजन उनको देखने नहीं, तो अवार्ड में उनको हिंदू रिलीजन कम देखने को मिलता था। उनको लगता था कि नहीं हमारे क्या रिलीजन के ख़िलाफ़ ये है, तो हमें अपने ही कंट्री में जॉब करनी है या हमें पोस्टिंग अपनी ही कंट्री में कर दो, लेकिन उनको अब्रॉड भेज देते थे और उसकी वजह से उनकी रिलीज रिलीजियस एक्टिविटीज़ पे इम्पैक्ट हो जाती थी। यहाँ पे बात करेंगे regular human humiliation ill treatment of the sepoys यहाँ पे इनको ह्यूमिलेट किया जाता था इल ट्रीटमेंट किया जाता, प्रॉपरली खाना वगैरह नहीं देते थे, उनको यहाँ पे बहुत हार्ड टास्क दे करने को बोलते थे मतलब उनको एक जगह दूसरी जगह जाने के लिए मजबूर करते थे। रिफ्यूज टू पे फॉरेन बाटा मतलब यहाँ पे जो मैंने यहाँ पे आपको दिख नहीं रहा है, या यहाँ पे मैंने लिखा है बाटा। बाटा जो उस टाइम होता था वो होता था एक किस्म का बोनस जो आज की एम्प्लॉयज़ को यहाँ पे दिया जाता है। अगर आप किसी कंपनी में जॉब करते हैं, अगर आप अच्छा परफॉर्मेंस दिखाते हो, आपको बोनस दिया जाता है, आपकी सैलरी में इंक्लूड कर दिया जाता है, मतलब आपको as a token of appreciation दिया जाता है। बट यहाँ पे इनको कोई अप्रिसिएशन नहीं दिया जाता था। फॉरेन में चाहे आपको ड्यूटी देनी पड़ेगी, लेकिन आपको कोई बाटा नहीं दिया जाएगा। ये तो था मिलिट्री रीज़न। आपने देखा किस तरह का मिलिट्री रीज़न, मिलिट्री के साथ कैसे यहाँ पे एक्सप्लोइटेशन, ह्यूमिलिएशन किया जाता था, इल ट्रीटमेंट किया जाता था। तो ये वो रीज़न था मिलिट्री रीज़न का, वो मजबूर हो गए 1857 रिवोल्ट पे। उसके बाद बात करेंगे यहाँ पे पॉलिटिकल रीज़न क्या रहा था। सबसे बड़ा इंपॉर्टेंट रहा था doc doctrine of lapse. Doctrine of lapse जो कि लाया था डलहौजी ने, डलहौजी ने लाया था। जो हमारे पास इंडियन रूलर्स होते थे उनका जो प्रिंसली स्टेट होते थे, जो प्रिंसली स्टेटस पे हुकूमत करते थे, अगर उनका कोई मेल हेयर नहीं होता था, मतलब उनका कोई बेटा नहीं होता, अपना बेटा नहीं होता था, तो वहाँ का उसका पोस्ट यानी उस स्टेट को एनेक्स कर देते थे यहाँ पे ब्रिटिश लोग। जब तक वो उस पर नज़र रखते थे, अगर इस जो किंग है वहाँ पर रूलर है उस स्टेट का, अगर उसका कोई अपना मेल हेयर नहीं, कोई अपना बच्चा नहीं है जो लड़का हो, तो वो उस पोस्ट को, वो उस पोस्ट के मरने के बाद वो उस स्टेट को अपने अंडर कर देते यानी एनेक्स कर देते थे। ये लाई थी डॉक्ट्राइन ऑफ लैप्स लाई थी डलहौजी ने। एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है। वो introduce the doctrine of lapse, तो आप बोलोगे Dalhousie. Acquire many princely state and they join the revolt. Princely state को यहाँ पे इन्होंने एनेक्स किया था। जब डॉक्ट्राइन ऑफ लैप्स अप्लाई किया गया था, बहुत सारे स्टेट को एनेक्स किया गया था, प्रिंसली स्टेट को एनेक्स किया गया था ब्रिटिश लोगों ने। तो वहाँ के लोगों ने बहुत को गुस्सा था, उनको यहाँ उन्होंने उनको बहुत गुस्सा था कि हमारे पास हमारे साथ ये इनजस्टिस किया जाता है कि हमारे जो रूलर का पोस्ट है, जो हमारी प्रिंसली स्टेट है, हमारे राजा का पोस्ट है, उन्होंने यहाँ पे अबॉलिश कर दिया है, तो हम उस बात का गुस्सा था, तो उन लोगों ने भी रिवोल्ट कर दिया ज्वाइन। ये भी रीज़न था political reason. Abolition of titles and suspension of titles. यहाँ पे जो भी सारे टाइटल्स दिए जाते थे, मतलब जो भी हायर पोस्ट या कोई महाराजा, राजा या कोई ची या कोई मुनिश वगैरह होते थे, सूबेदार होते थे, या कोई केयर टेकर्स होते थे, जो भी हायर पोस्ट होते थे, जिनको भी हायर पोस्ट दिया जाता था उनको वहाँ उनको अबॉलिश कर दिया गया कि मतलब उनको हटा दिया गया, उनको लो लेवल पे लाया गया था। यहाँ पे नाना साहेब की बात करेंगे, जिनको हम पॉपुलरी, जिसको पॉपुलरी जाना जाता है, दोंदो पंट, दांदू पंट, दांदू पंट एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है। Who among the following is known as Dadu Pant, question में आएगा, ऑप्शन रहेगा नाना साहेब, तो आप नाना साहेब टिक करोगे, दांदू पंट के नाम से जाना जाता है। रिफ्यूज्ड पेंशन, उन्होंने पेंशन ही रिफ्यूज़ किया था। एडॉप्ट जो पेशवा, पेशवा बाजीराव सेकंड है, पेशवा बाजीराव सेकंड ने अडॉप्ट किया था किसको, नाना साहिब को। एडॉप्टेड सन था नाना साहिब किसका, पेशवा बाजीराव का। इन्होंने यहाँ पे अपना पेंशन यहाँ पे छोड़ दिया था, उन्हें पेंशन नहीं लेना है क्योंकि आपने यहाँ हमारे साथ डॉक्ट्राइन ऑफ लैप्स लाया है, हमारे पॉलिटिकल सिस्टम के ख़िलाफ़ चले गए हो, तो हमें कोई यहाँ पे आपकी यहाँ पे पेंशन वगैरह कुछ भी नहीं चाहिए। और यहाँ पे एनेक्सेशन अवध किया गया था, अवध का यहाँ पे एनेक्सेशन किया गया था। Led to unrest among the people and soldierization, यहाँ पे अवध को भी इन्होंने अपने अंडर लिया था, तो उसकी वजह से लोग बहुत गुस्से में थे, वो पीपल बहुत गुस्से थे और सोल्जर्स को भी बहुत गुस्सा था कि ये हमारे साथ हमारे हर एरिया को अपने अंडर ले ले, यहाँ पे अपनी हुकूमत चला रहे, हमें अपने अंडर इनके अंडर काम करना पड़ता है, तो बहुत गुस्सा देखा गया था। ये देख सकते हैं आप यहाँ पे ये एरिया हमारा बहुत सारा इफ़ेक्ट हुआ था। दिल्ली की बात करेंगे, मणिपुर, मणिपुर, कानपुर, ग्वालियर, झांसी, बांदा, इलाहाबाद, मथुरा, मेरठ, इन सब की बात करेंगे तो इन सारी जगहों पे ये बहुत सारा देखने को मिला, ये सारा इम्पैक्ट देखने को मिला। उसके बाद इकोनॉमिक कंडीशंस की, इकोनॉमिक रीजन्स की बात करेंगे तो इकोनॉमिक्स में क्या किया था इन्होंने, कैसे इंडियन की इकोनॉमिक इंडिया को पुअर से पुअर बनाया था, मतलब ड्रेन वेल्थ ऑफ इंडिया किया था, मतलब बहुत मजबूर किया था कि इंडिया को बैगर से बैगर स्टेज पे लाया था, मतलब बहुत इकोनॉमिकली पीछे कर दिया था ताकि यहाँ के लोग कुछ भी डेवलप ना कर सके। यहाँ पे हाईएस्ट टैक्स, फर्स्ट इंपॉर्टेंट बात करेंगे यहाँ पे highest tax, high rate of taxation, eviction to expel, expel from one's property. तो इन्होंने टैक्स बहुत बढ़ाया था, मतलब इतना बढ़ाया था तो लोग टैक्स नहीं दे पाते थे, उनकी लैंड को ये अपने अंडर कर देते थे कि अगर आप टैक्स नहीं दोगे तो आपकी लैंड हमारे अंडर चले जाएगी, आपका क्रॉप जितना भी बनाओगे वो सारा का सारा हमें देना पड़ेगा। जिन्होंने बहुत ज़्यादा टैक्स रेट बढ़ाई थी यहाँ पे। Tariff policies against Indian products, मतलब बहुत ज़्यादा टैरिफ इन्होंने लगाया था, बहुत टैक्सेस लगाए थे, जो भी इंडिया के प्रोडक्ट थे उन पर टैक्स लगाया था, अपने प्रोडक्ट्स पे तो बिल्कुल भी टैक्स नहीं लगाया था, लेकिन देखिए उस पर डबल टैक्स लगाते थे। उसके बाद बात करेंगे destruction of village industry handicraft, deindustrialisation hits peasants, artisans and zamindars. जो हमारे पीजेंट्स थे, मजदूर थे, आर्टिस्ट्स थे या ज़मींदार थे, जो भी इनके पास जो भी इनका अपना गुजारा होता था, जो भी ये प्रोडक्शन करते थे उसको ये बिल्कुल भी ये प्रमोट नहीं करते थे, उसको ये खुद खरीदते थे और बहुत कम दामों में ख़रीदते थे और फिर उसके बाद ये दूसरे कंट्रीज़ में अपनी कंट्री में एक्सपोर्ट करते थे हायर रेट्स पे। बट यहाँ के ज़मींदार आर्टिसन्स को इनको बहुत ही यहाँ की इंडस्ट्री जो भी थी उनको बंद कर दिया गया, उनको उनमें वहाँ पे कोई प्रोडक्शन नहीं कराई गई। को बोला गया कि आपको प्रोडक्शन करनी है खुद और हम खुद खरीदेंगे, आपको कम प्राइस में देंगे, आपको बाहर एक्सपोर्ट खुद नहीं करना है। तो डी इंडस्ट्रियलाइजेशन हो गया, उसकी वजह से हमारी कंट्री के लोग बहुत भूखे प्यासे रह गए और उनमें बहुत ज़्यादा गुस्सा था। उसके बाद बात करेंगे loss of peasants land out money lenders due to the land and land revenue policies British. जो यहाँ पे इन्होंने जो मज़दूर पीजेंट्स थे जिन्होंने कर्जा लिया था ज़मीन मनी लैंडर से, मतलब जो उस वक्त मनी लेंडर्स थे वो कर्जा देते थे, यानी लोन देते थे पीजेंट्स को कुछ समय के लिए कि हम आपको लोन दे रहे हैं, आप हमें ये एक साल के अंदर रिटर्न करेंगे वरना हम आपकी ज़मीन हड़प लेंगे, आपकी ज़मीन हमारे अंडर हो जाएगी। तो वो ऐसा ही होता था क्योंकि यहाँ पे इन्होंने ब्रिटिश पॉलिसीज़ ने इतनी रेवेन्यू पॉलिसीज़ लाई थी, इतना टैक्सेशन बढ़ाया था कि लोग क्रॉप प्रोडक्शन करते भी थे, कुछ डेवलप करते भी थे, कुछ बनाते भी थे, तो उसका कोई कीमत नहीं रहता था क्योंकि वो उसको टैक्स में ही सारा चला जाता था। ये भी था रीज़न कि हमारा 1857 रिवोल्ट क्यों यहाँ पे हुआ था। उसके बाद बात करेंगे final culture and religious causes of 1857 revolt की बात करेंगे। सबसे पहले fear of Indians both Hindus and Muslims due to the activities of Christian missionaries and the protection of encouragement given to them the British government. यहाँ पे इंडियन के जो हिंदू और मुस्लिम थे उनको बहुत खौफ था कि जो क्रिश्चियन मिशनरीज है वो यहाँ पे आ गए हैं, उनको ब्रिटिश सपोर्ट करती थी, एंकरेज करती थी कि देखिए आप जाइए और ओवर इंडिया में जो जितने भी सारे रिलीजियस पीपल हैं उनको अपने रिलीजन में कन्वर्ट कर दीजिए, उनको अपने मज़हब की तालीम दीजिए, फोर्सफुली अपने मज़हब में कन्वर्ट कर दीजिए। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर रहा था, लोगों को गुस्सा आया था कि ऐसा नहीं करेंगे, हम अपना रिलीजन नहीं छोड़ेंगे। उसके बाद बात करेंगे humanitarian measures introduced by the government, for example abolition of sati, widow remarriage 1857। सबसे बड़ा इंपॉर्टेंट हिस्टोरिकल स्टेप था एबॉलिशन ऑफ सती करा दिया गया था यहाँ पे, विडो रिमैरिज यहाँ पे इंट्रोड्यूस करा दिया गया था। तो ये रिलीजियस पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट रहते थे abolition of sati and widow remarriage. जो भी विडो होती थी, विधवा होती थी, उनको रिमैरिज करने का एक्ट बोला आपको रिमैरिज करनी पड़ेगी। एबॉलिशन ऑफ सती भी यहाँ पे लाया गया था, मतलब उसको भी अबॉलिश कर दिया गया था। जो सती करती थी, जो औरतें पहले अपने शौहर के या अपनी पति के मरने के बाद सुसाइड करती थी या खुद अपने आग में अपने आप को आग में जलाती थी, उसको भी अबॉलिश कर दिया गया था। मतलब एक रिलीजियस पॉइंट ऑफ व्यू से देखें तो उनको हर्ट हुआ था, जो हमारी जो हिंदू कम्युनिटी उनको इस वजह इस स्टेप से बहुत हर्ट हुआ था। हमें ये अपने अपने मज़हब के अकॉर्डिंग चलने दीजिए, बट यहाँ पे ब्रिटिश ने एनफोर्स किया था, किया गया था ये सारे act. Protection of the civil rights of convert of from Hinduism and spread of western education. यहाँ पे हिंदुइज्म को बोला कन्वर्ट फ्रॉम हिंदुइज्म, उनको बोला गया था नहीं आप हिंदुइज्म से क्रिश्चियन में चले जाइए, आप हिंदू आप आप चले जाइए हिंदू क्रिश्चियन में, क्योंकि आपको फोर्सफुली यहाँ कन्वर्ट कर दिया जाता था, यहाँ पे मजबूर करने कर देते थे। And spread of western education, और यहाँ पे वेस्टर्न एजुकेशन को फैलाया गया था, जो इंडिया का अपना हिंदी मीडियम था, हिंदी लैंग्वेज थी, उसको यहाँ पे इन्होंने यहाँ पे बहुत ही पीछे धकेला था, उसको यहाँ पे ऑलमोस्ट इन्हें डिस्ट्रॉय करने की कोशिश करी थी। बट यहाँ पे ये भी एक रीज़न था कि यहाँ पे ये लोग बहुत गुस्से में आ गए थे, उन्होंने 1857 रिवोल्ट पे होने पे मजबूर हो गए थे। उसके बाद बात करेंगे कॉन्सिक्वेंसेस ऑफ रिवोल्ट की, तो अगर कॉन्सिक्वेंस ऑफ रिवोल्ट की करेंगे तो उसके बाद फाइनली हुआ क्या था इसमें, यहाँ पे देखेंगे अगर हमारे पास कॉज सोर्स ऑफ रिवोल्ट क्या है, यहाँ पे देखेंगे हमारे पास डेट क्या था और इवेंट क्या हुआ था और किस जगह हुआ था। उसके बाद सेंटर और लीडर की बात करें, बंगाल में कौन से यहाँ पे लीडर ने रो एस्टेब्लिश किया था, यहाँ पे दिल्ली में बहादुर शाह ज़फ़र थे। उसके बाद बात करेंगे सप्रेशन दिल्ली में कैसे रोका गया, किसने रोका था, अब यहाँ पे जॉनसन निकोलन जो ब्रिटिश रूलर थे उन्होंने दिल्ली में रिवोल्ट को रोका। उसके बाद फेट ऑफ लीडर्स यानी उनके लास्ट में उनके साथ क्या हुआ, बहादुर शाह सेकंड की बात करें उनको अरेस्ट किया और डिपोर्ट कर दिया गया। तो इसी अकॉर्डिंग ये सारे बहुत सारे स्टेप्स है उसके, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, हम धीरे धीरे पढ़ेंगे। तो आई थिंक आज का लेक्चर थोड़ा लंबा हो रहा है तो हम इसका दूसरा पार्ट लेके आएंगे। आज के पार्ट में हम इतना ही कवर कर पाएंगे क्योंकि लेक्चर ज़्यादा बड़ा भी नहीं होना चाहिए और आपको रिवाइज़ भी करना है और याद भी रहना चाहिए। अगर हम फाइनली बात करेंगे एक कॉन्सिक्वेंस ऑफ 1857 रिवोल्ट का हुआ क्या था, फिर अगर देखेंगे यहाँ पे फाइनली हुआ क्या था, यहाँ पे क्वीन विक्टोरिया हुई थी, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1858 में लाया गया था, क्वीन विक्टोरिया ने लाया था फर्स्ट नवंबर 1858 में। उसने क्या बोला था, अब हम इसको 1857 रिवोल्ट को रोक दिया गया है, कंट्रोल फुली कंट्रोल कर दिया है हमने, अब हम वाइसराय का पोस्ट क्रिएट करते हैं और सबसे पहले वाइसराय रहेंगे लॉर्ड कैनिंग और first viceroy of British also governor general of British India कौन थे, वो थे लॉर्ड कैनिंग। क्वेश्चन नंबर रहेगा एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट बहुत, was the first viceroy of India, वो रहेगा लॉर्ड कैनिंग।
लॉर्ड कैनिंग रहेगा, लॉर्ड कैनिंग रहेगा। यहाँ पे प्रोक्लेमेशन बाय क्वीन, क्वीन ने यहाँ पे ऑफिशियल ऑर्डर रिलीज़ कर दिया था। उन्होंने बोला था no annexation, no discrimination and no conversion. अब कोई एनेक्सेशन नहीं होगी, ना कोई डिस्क्रिमिनेशन होगी, ना कोई रिलीजन कन्वर्जन होगा। ये एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से ये तीन पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट रहेंगे। No annexation, no discrimination and no conversion conversion, मतलब कोई भी मज़हब चेंज नहीं करेगा, कोई के डिस्क्रिमिनेट की नहीं किया जाएगा, कोई भी स्टेट को एग्जैक्ट नहीं किया जाएगा। ये था क्वीन विक्टोरिया का, ये था हमारे पास queen revolt of fifty eighteen fifty seven का जो हमारे पास रिजल्ट आया था, उसका बेनिफिट हमें यही मिला था। बाकी हम दूसरे पार्ट में इस डिस्कस करेंगे जो इसके सेंटर्स वगैरह है, कॉज क्या है, कोर्स कौन था है, किस डेट पे क्या रिवोल्ट हुआ, और उसके बाद फाइनली बात करेंगे इसका फेलियर क्या हुआ था, उसके मेन रीजन्स क्या थे। तो आज देखा हमने इसके रीजन्स क्या थे, क्यों ये स्टार्ट हुआ और किस जगह का इम्पैक्ट ज़्यादा देखने को मिला। और फाइनली में हमें क्वीन विक्टोरिया ने यहाँ पे कौन सा एक्ट लाया था, government of India act eighteen eighteen fifty eight. उन्होंने बोला था no annexation, no discrimination and no conversion. I hope कि आपको ये चीज़ें समझ में आ गई होगी। आप एक दो बार आप वीडियो को अच्छे से देखेंगे, इस लेक्चर को देखेंगे, आपको ये चीज़ें अंडरस्टैंड हो जाएंगी। तो मिलते हैं दूसरे पार्ट में, इसका दूसरा पार्ट लेके जो भी इम्पोर्टेंट है। तब तक के लिए good bye and take care.